लेकिन अब सवाल ये उड़ता है कि आस्मान से आने वाली इस आफ़त से आपको राहत कैसे मिले। क्योंकि कुदरत के आगे किसका जोर चल सकता है। लेकिन हाँ साफधानियां बरत कर और समझदारी से आप इस आफ़त की जद में आने से जरूर खुद को बचा सकते हैं। लेकि साथ ही मौसन की मिजास को देखते हुए समय रहते अपनी तैयारिया करके ऐसी किसी मुसीबत में फसने से भी आपच सकते हैं। खास कर कि वो लोग जो अभी इन दिनों पहाडी राज्यों पर सेर कर रहे हैं। मौसून के मिजास को बताने के लिए काफी है। कहीं मौसून के बादल बरस रही हैं तो कहीं का रच रहे हैं। कहीं तेज बारिश के बाद बाढ़ चासे हाला थे। तो कहीं उस बाढ़ के पाने के बीच जिंदगी की जद्दू जहर है। केदारनाथ से लेकर बद्रिनाथ मार्ग पर पानी का पहरा है मौनसून ने इस बार एंट्री मारते ही तांडव शुरू कर दिया है तेज और तूफानी बारिश के बाद कई इलाखों में बार्च जैसे हालाद बन गए हैं पहाडों पर नदी और नाले उफान पर हैं उत्राखन में मौनसून ने दस्तक दे दी है और इसको देखते हुए मौसम विभाग ने उत्राखन में रेड अलर्ट घोशित किया है एक स्पेशल रिलीज में मौसम विभाग ने कहा है कि 24 से लेकर 30 जून तक रेड अलर्ट रहेगा जिससे कि बहुत तेज बारिश को देखते हुए ये अलर्ट घोशित किया गया आपको बता दें कि पिछले 48 घंटे से लगातार रुक रुक कर उत्राखन में बारिश हो रही है वहीं कहीं जगाओं से हमें रिपोर्ट मिल रही है जहां पर जैसे कोड़द्वार में भूस कलन हुआ है इसके साथ साथ केदारनाथ में भी यात्रियों के गाड़ी पर बोल्डर गिरने से ग्यात्री की मौत हो गई पुरोला की अगर हम बात करें तो लाइटनिंग से महाँ पर एक व्यक्ति की मौत हुई नौ लोग अभी तक घायल हो चुके हैं और उत्राखंड के मैदानी चेत्रों के साथ साथ पहड़ी चेत्रों में भी लगाता रुक रुक के बारिश हो रही है उत्राखंड में इतनी बारिश हुई के रुद्र प्रयाग जिले में ये गौरी कुंट के दारनाथ पैदल मार पर पहाड से जहरना बहने लगा पाने की धार देखिए कितनी तेज है अगर कोई शक्स इसकी चपेट में आ जाये तो उसका क्या होगा लेकिन अभी तो ये मौनसून की शुरुआत है जैसे जैसे मौनसून की चाल तेज होगी उत्तराखंड जैसे पहाड इलाखों में खत्रा और बढ़ेगा ऐसे ही खत्रों से नेपटने के लिए उत्तराखंड सरकार ने अर्ली वार्निंग अलार्म सिस्टम लगाने की तैयारी तेज करती है हमारा इरिगेशन डिपार्टमेर और CWC जिनका की फ्लड फ्रकास्टिंग का मैंडेट है समहाओ इनके 32 हैं सेंसर बेश्ट जहां पर की टेलिमेटरी से टेलूमीर यह आनी की जो बलड लवल स्री बाटर लवल चेक करते हैं सेंसर बेश्ट उत्राखन में मौसम विभाग ने अबरे डालर चारी किया है जिसके मताबिक 29 जून तक राज्जमी मुसलाधार बारिश के आसार है यानि बारिश और बार का खत्रा उत्राखन पर मंडरा रहा है ऐसे ही खत्रों से निपटने की तैयारी के लिए अरली वार्निंग अलार्न सिस्टम बेहत कारकर साबित हो सकता है देहरदून आपदा प्रवंधन विभाग अर्ली वार्निंग सिस्टम को लगाने की बात कर रहा है जिसके तहट राज्जी में समवेदन श्रील स्थानों पर साइरन सिस्टम लगाए जाएंगे ये साइरन उनिलाखों में मौजूद मुबाइल टावरों पर लगेंगे लोगों को अर्ली वार्निंग सिस्टम से मौसम और प्राकरतिक आपदाओं से जुड़ी पूर्व जानकारी में लेगी उतराखन में अभी चार बाढ़ वार्निंग सिस्टम है सूत्रों का कहना है कि सरकार सम्वेदर्श लिलाखों में 250 से जादा अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाने जा रही है अभी तक किवल 32 चेतावनी पुड़ालिया ही काम कर रही है बारेश के बज़े से केदारनाथ याद्रा फिलहाल रोगती गई है जो याद्री सुभे के समय केदारनाथ भेजे गए थे वो रास्ते पर ही फच गए याद्रा में ख़त्रे को देखते वे 8000 याद्रियों को सोन प्रयाग गौरी कुंड और दूसरे स्थानों पर रोग दिया गया सरकार और प्रुशासन भली ही अलर्ट है लेकिन सबसे पहला कदम आपको खुदे अठाना होगा ऐसे में जरूरी है कि आप खुद भी सावधानी बढ़ते और फ़द्रों से खुद पो दूर रखें बारिश और बाढ़ के इस मौसम में कुछ बातों का पास खैल रखें अगर रास्ते से गुसर रहे हैं तो तेज बहाव से बहते पाने से दूर ही रहें अगर आप बाई क्याकार में हैं तब भी आगे बढ़ने से पहले पाने का बहाव एक पर सरूर देख लें बाई क्याकार की रफ्तार का खास ध्यान रखें ऐसे मौसम में पहाड़े इलाकों का रुख न परें बारिश के दौरान बिजले के तारों और खंबों से दूरी बना कर रखें ये वो चंद एहम बाते हैं जिनका ध्यान रखने से हाथ सुटाला जा सकता है जाहर है थोड़ी सी जल्दबाजी आपका बड़ा नुकसान कर सकती है उतराखर में मौनसून की पहले बारिश राहत के साथ आफ़त भी लाई है ऐसे में साबधान रहना बेहत जरूरी है ब्यूरो रिपोर्ट गुड न्यूस टुटे